नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Yugcharan. आइए जानते हैं 24 सितंबर की ताज़ा और बड़ी खबरें। आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट करके बताइए। साथ ही डेली अपडेट के लिए Yugcharan चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की पहली खबर है कि Amit Shah बोले, कांग्रेस की रैली में Pakistan Zindabad के लगे नारे, भारत में चुनाव हो रहे हो और पाकिस्तान का जिक्र ना हो ऐसा असंभव है। अब हरियाणा विधानसभा चुनाव में भी पाकिस्तान की एंट्री हो गई है। हरियाणा के फतेहाबाद के टोहाना में गृह मंत्री Amit Shah ने चुनावी जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि हरियाणा में कांग्रेस की रैलियों में Pakistan Zindabad के नारे लगे। अमानतुल्लाह खान बड़ी न्यायिक हिरासत। दिल्ली वक्फ बोर्ड से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आप विधायक अमानतुल्लाह खान की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। आप विधायक अमानतुल्लाह खान को सोमवार को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। ईडी की मांग पर राउज एवेन्यू कोर्ट ने आप विधायक की न्यायिक हिरासत सात अक्टूबर तक बढ़ा दी है। बता दें कि आप विधायक को चौदह दिन की ईडी हिरासत की अवधि समाप्त होने के बाद कोर्ट में पेश किया गया था, जहां ईडी ने कोर्ट से अमानतुल्लाह खान की न्यायिक हिरासत बढ़ाने की अपील की। कोर्ट ने ईडी की अपील पर आप विधायक की न्यायिक हिरासत सात अक्टूबर तक बढ़ा दी। हाईकोर्ट बोला, सरकार दुर्गा पूजा कमेटियों को 10 लाख दे। कलकत्ता हाईकोर्ट ने सोमवार को ममता सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि दुर्गा पूजा पंडालों के लिए सरकार की तरफ से मिलने वाली पचासी हजार रुपए की रकम मामूली है। आयोजकों का इससे कई गुना तो खर्च हो जाता होगा। सरकार को कम से कम हर दुर्गा पूजा समिति को 10 लाख रुपए की रकम देने पर विचार करना चाहिए। हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस टी एस शिवगनम और जस्टिस बिवास पटनायक की बेंच दुर्गा पूजा आयोजकों को दी जाने वाली राशि पर रोक लगाने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई कर रही थी। महाराष्ट्र चुनाव से पहले शिंदे सरकार का बड़ा फैसला। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की अध्यक्षता में आज मंत्रालय में राज्य कैबिनेट की अहम बैठक हुई। इस बैठक में तेईस बाद फैसले लिए गए हैं। राज्य सरकार के आज के फैसले से सभी समुदायों को खुश करने की कोशिश की गई है। शिंदे सरकार ने राज्य में सरपंच और उपसरपंच का वेतन दोगुना कर दिया गया है, जबकि तीन Kunbi उपजातियों को अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी में शामिल करने का निर्णय भी लिया गया है। इसके साथ ही शिंदे सरकार ने ब्राह्मण और राजपूत समुदाय के लिए भी बड़ा फैसला लिया है। दिल्ली के कॉलेज में छात्रों के बीच मारपीट। दिल्ली यूनिवर्सिटी के श्री गुरु तेग बहादुर खालसा कॉलेज में प्रिंसिपल ऑफिस के बाहर छात्रों के बीच मारपीट हुई। इस दौरान एक छात्र की पगड़ी गिर गई। इस घटना का वीडियो सामने आया है। इसके बाद पीड़ित छात्र ने दोषियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई।
कंगना का Rahul Gandhi पर हमला। हिमाचल की मंडी सीट से सांसद Kangana Ranaut ने एक बार फिर कांग्रेस नेता Rahul Gandhi का नाम लिए बगैर निशाना साधा और कहा कि पप्पू और उनकी बहन ने छोटे छोटे बच्चे पाल कर रखे हैं। कंगना ने कहा, हम लोग जब बच्चे थे तो हमारा बचपन छिन गया, पंद्रह साल की उम्र में कमाना शुरू कर दिया। कंगना ने कहा, हमारी उम्र की लड़कियां जब प्रेम पत्र लिखा करती थीं तो हमने तो स्क्रिप्ट लिखना शुरू कर दिया था। हमारा तो बचपन छिन गया, बच्चे तो ये हैं, बचपना तो इनका खूब चल रहा है, पचास साल की उम्र में भी बच्चे हैं। आतिशी ने केजरीवाल की कुर्सी खाली छोड़ी। दिल्ली की नई मुख्यमंत्री आतिशी ने सोमवार को पदभार संभाल लिया। वह सुबह बारह बजे सीएम ऑफिस पहुंची और औपचारिकताएं पूरी कीं। इस दौरान आतिशी ने सीएम ऑफिस में एक खाली कुर्सी छोड़ दी और खुद दूसरी कुर्सी पर बैठी। आतिशी ने कहा, जैसे राम के वनवास जाने के बाद भरत ने खड़ाऊं रखकर अयोध्या का सिंहासन संभाला, मैं उसी तरह दिल्ली सीएम की कुर्सी संभालूंगी। चार महीने बाद दिल्ली के लोग केजरीवाल को फिर से इसी कुर्सी पर बैठाएंगे। तब तक ये कुर्सी इसी कमरे में रहेगी और केजरीवाल जी का इंतजार करेगी। ICC ने विमेंस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का थीम सॉन्ग लॉन्च किया। तीन अक्टूबर से यूएई में शुरू हो रहे विमेंस वर्ल्ड कप से पहले ICC ने official event song Whatever It Takes release कर दिया है। यूट्यूब चैनल में रिलीज हुए इस सॉन्ग में साउंड ट्रैक के साथ ऑफिशियल म्यूजिक वीडियो भी लॉन्च किया गया है, जिसमें टूर्नामेंट का सिनेमैटिक प्रीव्यू दिखाया गया है। इसमें विमेंस क्रिकेट के आइकॉनिक पलों की हाइलाइट्स है। ईरानी कप में मुंबई के कप्तान होंगे अजिंक्य रहाणे। ईरानी कप के लिए मुंबई ने अनुभवी अजिंक्य रहाणे को कप्तानी सौंप दी है। टीम में श्रेयस अय्यर और शार्दुल ठाकुर भी शामिल रहेंगे। श्रेयस ने दलीप ट्रॉफी में हिस्सा लिया था, वहीं शार्दुल इंजरी के बाद वापसी कर रहे हैं, जबकि रहाणे पिछले दिनों इंग्लैंड में काउंटी क्रिकेट खेल रहे थे। ईरानी कप में दो हज़ार तेईस की रणजी ट्रॉफी चैंपियन मुंबई का सामना रेस्ट ऑफ इंडिया से होगा। मुकाबला लखनऊ के इकाना स्टेडियम में एक से पाँच अक्टूबर तक खेला जाएगा। हुड्डा की रैली पर अनिल विज का तंज। हरियाणा के अंबाला में चुनावी माहौल पूरी तरह से तैयार हो गया है। आज अंबाला सिटी के पुलिस लाइंस मैदान में कांग्रेसी प्रत्याशी निर्मल सिंह के पक्ष में कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रधान मल्लिकार्जुन खड़गे ने रैली को संबोधित करना था, लेकिन वह रैली स्थल पर नहीं पहुंचे। आयोजकों के द्वारा खड़गे की सेहत ठीक न रहने का हवाला दिया गया, जिसके बाद अंबाला कैंट से भाजपा प्रत्याशी और पूर्व स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कांग्रेस की रैली पर खूब तंज कसा। हरियाणा में निर्दलीय उम्मीदवार का दावा। हरियाणा के निर्दलीय उम्मीदवार देवेंद्र कादियान ने बड़ा दावा किया है। उनका कहना है कि उन्हें ईडी सीबीआई की धमकियां मिल रही हैं। कादियान भारतीय जनता पार्टी से टिकट कटने के बाद गन्नौर विधानसभा से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। उन्होंने यह भी आरोप लगाया है कि मोहन लाल बड़ौली हरियाणा भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, लेकिन वह उन्हें टिकट तक नहीं दिला सके। देवेंद्र कादियान मन्नत ग्रुप होटल्स के चेयरमैन हैं। उन्होंने राजनीति की शुरुआत युवा कांग्रेस में की। वे Rahul Gandhi के करीबी रहे हैं। युवा कांग्रेस में राष्ट्रीय महासचिव भी रह चुके हैं। 2018 में कांग्रेस छोड़कर उन्होंने भाजपा ज्वाइन कर ली थी। झारखंड में कभी भी बज सकता है चुनावी डंका। झारखंड में विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा और राजनीतिक दलों के साथ विचार विमर्श के लिए मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार के नेतृत्व में भारत के निर्वाचन आयोग की 12 सदस्यीय टीम रांची में है। सोमवार सुबह दिल्ली से रांची पहुंची टीम में निर्वाचन आयुक्त ज्ञानेश कुमार, सुखबीर सिंह संधू, वरीय उप निर्वाचन आयुक्त धर्मेंद्र शर्मा, नीतेश व्यास, मनीष गर्ग और उप निर्वाचन आयुक्त संजय कुमार शामिल हैं। यह टीम दो दिनों तक पांच मैराथन बैठक करेगी। सबसे पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त रांची के होटल रेडिसन ब्लू में राज्य के प्रमुख राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक कर रहे हैं। इजरायल ने लेबनान पर 300 मिसाइल दागी। इजरायल ने सोमवार 23 सितंबर को पूरे लेबनान में 300 से ज्यादा मिसाइल दागी। इस हमले में अब तक एक सौ बयासी लोगों की मौत हो गई, वहीं 700 से ज्यादा लोग घायल हैं। अल जजीरा के मुताबिक गाजा जंग शुरू होने के बाद लेबनान पर यह अब तक सबसे बड़ा हमला है। हमले के बाद लेबनान में दो दिन के लिए स्कूल बंद कर दिए गए हैं। लोग सुरक्षित जगहों पर जाते देखे गए। इस वजह से कई शहरों में ट्रैफिक जाम की स्थिति है। इजरायल का यह लगातार चौथे दिन मिसाइल हमला है। इस दौरान लेबनान के शहरों पर 900 से ज्यादा मिसाइल दागी गई, जिनमें अब तक 250 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। अंडर उन्नीस वनडे, भारत ने ऑस्ट्रेलिया से सीरीज जीती। भारत की अंडर उन्नीस टीम ने ऑस्ट्रेलिया अंडर उन्नीस के खिलाफ खेली जा रही तीन मैच की सीरीज जीत ली है। दूसरे अंडर उन्नीस वनडे में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को नौ विकेट से हरा दिया। पुडुचेरी में खेले जा रहे मुकाबले में ओपनर साहिल परख के शतक के चलते भारत ने मुकाबला अपने नाम किया। तो दोस्तों, यह थी आज की बड़ी खबरें। आपने अभी तक Yugcharan को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें।